हे गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? सो गाइस <clears throat> आज हम बात करेंगे अपने जो करंट अफेयर का जो आर्टिकल जिसको हम डिस्कस करेंगे फॉर पॉलिटिकल साइंस optional, वो है आपका Commonwealth Human Rights Initiative यानी सी एच आर आई के बारे में। क्या कंटेक्स्ट है? तो देखिए, अभी सी एच आर आई ने एक रिपोर्ट को रिलीज़ किया है, जिस रिपोर्ट का नाम है eradicating modern slavery and assessment of Commonwealth government progress. ठीक है, तो बेसिकली एक मॉडर्न स्लेवरी पे जो सी एच आर आई के द्वारा है, उनके द्वारा एक रिप-, एक रिपोर्ट रिलीज़ की गई है। तो क्या है देखिए ये रिपोर्ट यानी इसको कहाँ कोट किया जा सकता है? तो देखिए पॉलिटिकल साइंस में human rights का टॉपिक है, आप सबको पता है। तो पेपर वन में आप इसको कहीं कोट कर सकते हैं कि देखिए ये जो रिपोर्ट रिलीज़ करी गई थी वर्ल्ड डे अगेंस्ट ट्रैफिकिंग के दिन रिलीज़ करी गई थी। एंड यहाँ पे देखिए क्या हाईलाइट करती है ये पर्टिकुलर रिपोर्ट, इसके बारे में हम बात करते हैं। तो देखिए ये रिपोर्ट बेसिकली कॉमनवेल्थ नेशंस को एनालाइज करती है कि इन्होंने क्या-क्या कितना बेसिकली प्रोग्रेस किया है, ठीक है, to end the modern slavery by 2020 इस चीज़ पे। एंड जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स है क्या इनको अचीव कर पाया, जैसे कि फोर्स लेबर को इरेडिकेट करना, ह्यूमन ट्रैफिकिंग को हटाना, चाइल्ड लेबर को बैन करना, ठीक है। तो बेसिकली कॉमनवेल्थ नेशंस का एक काइंड ऑफ चेक किया गया है कि कितना इन्होंने प्रोग्रेस किया है, ठीक है। फिर देखिए रिपोर्ट ने ये चीज़ फाइंड आउट किया है कि पूरे वर्ल्ड में one third of the Commonwealth countries had criminalised forced marriage, ठीक है, जबकि twenty third had not criminalised commercial sexual exploitation of the children. फिर देखिए क-, जो ये कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ हैं, इन्होंने देखिए ये भी रिपोर्ट कहती है कि भाई जो मॉडर्न स्लेवरी है जिसको ख़त्म करना था बाय 2030, इसमें ज़्यादा कोई इतना तगड़ा कमिटमेंट नहीं दिखाया है। तो आप इसको कोट कर सकते हैं कि कैसे जो, जो कॉमनवेल्थ नेशंस है बेसिकली, अगर आप इसको, इसको अगर आप, अ, मार्क्सिस्ट पर्सपेक्टिव से देखें तो ओवर डेवलप स्टेट है, ठीक है। ओवर डेवलप स्टेट्स ने कैसे जो साउथ एशियन सोसाइटीज़ हैं, ठीक है, उन्होंने कुछ ज़्यादा खास दिखाया नहीं है टू एंड मॉडर्न स्लेवरी, ठीक है। एंड ऐसा बोला जाता है कि 1 in every 150 people in Commonwealth is living in the condition of modern slavery. अब ये देखिए ये डेटा बहुत ही ज़्यादा तगड़ा है, ठीक है। कभी भी human rights स्लेवरी एक्सेट्रा पे क्वेश्चन आए तो आप ज़रूर इसको यूज़ करना कि 1 in every 150 in the Commonwealth is living in the condition of modern slavery. फिर उसके बाद देखिए जो और, और बातें की गई है, ठीक है, बट सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट ये है कि भाई India is the worst performer, ठीक है, ये बहुत दुखद बात है। एंड ऐसा देखा गया है, ऐसा देखा गया है कि India accounted for 1/3 of the child brides in the world. तो अब आप सोच लीजिए जो 1/3 चाइल्ड ब्राइड्स होती है इंडिया में, ठीक है, छोटी सी बच्ची की शादी कर दी जा रही है, 1/3 है वो, ठीक है, पूरे वर्ल्ड में 1/3। तो आप इसको भी रिपोर्ट कर सकते हैं, इसको भी डेटा को कोट कर सकते हैं कभी भी अगर आप human rights पर आंसर लिखें, ठीक है। और यही नहीं, एक तो वर्स्ट परफॉर्मेंस इस टर्म्स में भी था कि कोई नेशनल कोऑर्डिनेटिंग बॉडी नहीं है, ना ही कोई नेशनल एक्शन प्लान है इंडिया में। तो अगेन ये चीज़ भी बात करती है कि कैसे स्लेवरी को अभी भी इंडिया में प्रैक्टिस किया जा रहा है, मॉडर्न डे स्लेवरी को प्रैक्टिस किया जा रहा है, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए और कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ की तरह ही इंडिया ने भी जो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ILO का 2011 का डोमेस्टिक वर्क कन्वेंशन है उसको रेटिफाई नहीं करा है, और ना ही 2014 का फोर्स्ड लेबर प्रोटोकॉल को रेटिफाई करा है, ठीक है। तो ये भी एक देखिए बहुत बुरी बात है, क्योंकि India is a democratic country, यहाँ पे हर एक इंडिविजुअल की human rights, डिग्निटी, इसको प्रोटेक्ट करना है। तो ये फिलहाल बिल्कुल ही अपोजिट जा रहा है। तो 2011 का डोमेस्टिक वर्क कन्वेंशन को भी रेटिफाई नहीं करा है आईएलओ का, और फोर्स्ड लेबर प्रोटोकॉल को भी रेटिफाई नहीं करा है, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए यही रिपोर्ट हाईलाइट करती है कि इंडिया देखिए लार्जेस्ट कंट्री है जितने भी कॉमनवेल्थ के नेशंस है, और सबसे वीकेस्ट रिस्पॉन्स इंडिया का रहा है, ठीक है। और कोई नेशनल कोऑर्डिनेटिंग बॉडी नहीं है, ना ही कोई नेशनल एक्शन प्लान है। फिर <clears throat> ये तो हमने बात कर ली इस रिपोर्ट के बारे में जो अभी commonwealth of nations ने रिलीज़ करी है मॉडर्न स्लेवरी पे। अब हम थोड़ा सा बात करते हैं कि आखिर commonwealth of nations क्या होता है। ये बॉडी पे भी क्वेश्चन आ सकता है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। एंड 2012 के प्रीलिम में तो आया भी है। तो देखिए कॉमनवेल्थ ऑफ नेशन ये आपकी एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, 53 मेंबर्स इसमें हैं लगभग। एंड मोस्टली देखिए ये कॉलोनीज रही है, फॉर्मर कॉलोनीज रही है, ठीक है, मोस्टली, सारी तो नहीं। एंड ये जितनी भी ब्रिटिश एम्पायर की कॉलोनीज है उनका काइंड ऑफ एक ग्रुपिंग है, ठीक है। और ये ट्वेंटी सेंचुरी में लगभग बनी थी, ठीक है। एंड 1949 में इसका लंदन डिक्लेरेशन के थ्रू फॉर्मली इसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया था। एंड ये जो देखिए लगता है कि ये कॉमनवेल्थ ऑफ नेशन है, ब्रिटिश के अंडर आता है, ऐसा नहीं है। The members are completely free, there is no legal obligation किसी भी अनदर पे, ठीक है। और बस यूनाइटेड इसलिए है कि भाई हमारा सेम सेम लैंग्वेज है, हिस्ट्री है, कल्चर है, ठीक है। We have the shared value of democracy, human rights, rule of law, ठीक है। तो ये सब सेम है, ठीक है। हमारा सेम पास्ट रहा है, सेम ही कॉलोनियल ने हमको एक्सप्लॉइट किया है, समझो। तो इस तरीके से ये कनेक्ट होती है। और पर्पस क्या है, देखिए पर्पस वही है सिंपल कि कोऑर्डिनेशन हो, कॉपरेशन हो, ठीक है। और ब्रिटिश के लिए देखिए ज़्यादा फ़ायदा है कि डायरेक्टली कट ऑफ ना हो जाए लिंक, ठीक है, मार्केट्स अवेलेबिलिटी हो, फिर वही वेस्टर्न वैल्यूज़ को प्रमोट करना, ठीक है। एक काइंड ऑफ बॉडी है जहाँ पे आ, सारी जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं जो इनकी कॉलोनीज़ थी वो आपकी है। तो बस इस टाइप की ये पर्टिकुलर बॉडी है। ऐसा कोई ये नहीं है कि अगर आप कॉमनवेल्थ के मेंबर बन गए तो you are losing your sovereignty, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। फिर देखिए हम बात करते हैं Commonwealth Human Rights Initiative के बारे में बात करते हैं। तो देखिए ये एक पहली बात इंटरनेशनल एनजीओ है, और इसका देखिए मकसद यही है कि किस तरीके से जो human rights है उसको प्रैक्टिकली रियलाइज़ किया जाए, ठीक है। और कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ में स्पेसिफिकली ये एम करता है। So it works towards the practical realisation of human rights in the common in the countries of the Commonwealth. Found देखिए 1987 में हुआ था और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। तो ऑब्जेक्टिव वही है भाई, प्रमोट द अवेयरनेस, ठीक है, और आपके human rights को प्रमोट करना, ठीक है, इंटरनेशनली जो रिकग्नाइज्ड human rights इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनके बारे में बताना, ठीक है। और फिर उसके बाद देखिए इसको यूज़ कहाँ किया जा सकता है इस पर्टिकुलर बॉडी को, या ये कभी लिखने को आए तो बस आप कभी human rights एक्सेट्रा पे क्वेश्चन आए थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में या कॉमनवेल्थ में, तो आप लिख सकते हैं कि कॉमनवेल्थ ह्यूमन राइट इनिशिएटिव ने अभी अभी रिपोर्ट निकाली है, उसमें बताया गया कि कैसे इंडिया का बहुत बुरा परफॉर्मेंस है, ठीक है, and India is one of the place where modern day जो स्लेवरी है उसको बहुत ज़्यादा देखा जाता है। फिर ठीक है, फिर आप ये सब भी बता दिएगा, one in every one fiftieth people in Commonwealth आज भी स्लेवरी के अंदर है, ठीक है। थर्ड वर्ल्ड की ये पिटी सिचुएशन बताता है। तो इस तरीके से आप human rights पे कभी भी क्वेश्चन आए तो common well common Commonwealth Human Rights Initiative के बारे में लिखना मत भूलिएगा। और एक डोमेस्टिक वर्क जो कन्वेंशन है, ठीक है, 2011 का आई एल ओ का, इसको भी आप याद रखिएगा, ठीक है। तो चलिए गाइज इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही है। If you want to join the complete course on psir optional तो मुझे टेलीग्राम पे मैसेज कर दीजिए at the rate Sumit is there पे। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, टिल then bye bye.